जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों आज हम आप लोगों को बताने वाले हैं गणित में 100 में 100 कैसे करना है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी क्लास 10th के स्टूडेंट हैं और अभी तक आपने गणित में कुछ भी नहीं पढ़ा है या आप एक कमजोर स्टूडेंट हैं तो बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। आज हम आपको ऐसा कारगर तरीका बताने वाले हैं, ऐसा जेन्युइन तरीका बताने वाले हैं जिसे जानकर आप लोग अपने Board Exam 2025 में 100 में 100 करके आएंगे। ठीक है, तो वो क्या है, वो क्या है वो तरीका, वो सारा चीज हम आज आपको इस वीडियो में पूरे डिटेल में चर्चा करने वाले हैं, खुलकर बताएंगे। क्योंकि हम भी जब पढ़ाई कर रहे थे तो उस समय गणित मेरा बहुत कमजोर था, मतलब बिल्कुल जीरो थे, और जीरो से लेकर हीरो लेवल तक कैसे पहुंचे वो सारा चीज आज आपको रियल तरीके से बताने वाले हैं। ठीक है ना, तो बिल्कुल भी आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है, गणित आपका कमजोर है बिल्कुल भी टेंशन नहीं लीजिए, सारा चीज हम आज आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। ठीक है, तो वो क्या है तरीका, सबसे पहले हम समझेंगे। यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं, जितने भी क्लास 10th के स्टूडेंट हैं, ध्यान दीजिएगा, जितने भी क्लास 10th के स्टूडेंट हैं उनके लिए ये वीडियो काफी जरूरी है, क्योंकि 10th के बच्चे हमेशा इसी सब्जेक्ट को लेकर परेशान रहते हैं कि गुरुजी मेरा मैथ्स कमजोर है, मेरा मैथ्स में क्या होगा। बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। और बिहार बोर्ड के जितने भी बच्चे हैं, जितने भी बच्चे हैं, जितने भी मेरे शेर और शेरनी हैं, बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। आपके गुरुजी आपके लिए सारा टिप्स और ट्रिक लेकर आ गया है और आप भी गणित में बहुत अच्छा स्कोर करेंगे। ठीक है ना, तो मैथ्स में आपको 90 यानी कि 100 में 100 कैसे करना है इस चीज पर पूरे डिटेल में चर्चा करेंगे। और ये चीज आपको केवल 4 मंथ्स ट्राई करना है। अगर ये 4 महीने अगर आप लोग लगातार करते हैं तो 100 में 100 लाने से दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकता है। ये हम कह रहे हैं, पूरा देखकर जाइएगा। ठीक है, और ये सभी स्ट्रेटजी का बाप है दोस्तों। हम जो बताने वाले हैं, हम इसलिए बताने वाले हैं और इसलिए कह रहे हैं कि सभी स्ट्रेटजी का बाप है, क्योंकि हम भी जिस समय पढ़ाई कर रहे थे बिल्कुल जीरो थे, बिल्कुल जीरो, कैलकुलेशन तक नहीं आता था, जोड़ घटाव तक सही से नहीं आता था, फिर भी हमने पूरा 97% अचीव किया। आखिर किस तरह से तैयारी की है हमने, वो सारा चीज आज हम आपको पूरे खुलकर बताने वाले हैं। ठीक है, 97% हमने अचीव किया, 97, 100 में 97% हमने खुद अचीव किया है। इसलिए हम आज आपको बताने वाले हैं कि आपको कैसे 90 प्लस स्कोर करना है, यानी कि 100 में 100 स्कोर करना है। क्लियर है ना? तो चलिए हम एक एक पॉइंट पर बातें करते हैं, मेरे साथ सिर्फ आप लोग बने रहिए अंत तक, सारा चीज समझ में आ जाएगा। सबसे पहले तो हम बता दें कि जितने भी क्लास 10th के स्टूडेंट हैं, जितने भी क्लास, जितने भी स्टूडेंट क्लास 10th में हैं, उनके लिए ये वीडियो काफी जरूरी है। ठीक है ना, उनके लिए ये वीडियो काफी जरूरी है। देखिए स्टूडेंट, अगर आप क्लास 10th के हैं तो इस वीडियो को कहीं ना कहीं इस तीन तरह के स्टूडेंट देख रहे होंगे। सबसे पहला स्टूडेंट जो होगा वो होगा इस तरह से कि जिसको कुछ नहीं आता होगा, बिल्कुल जीरो होगा। कुछ ऐसे भी स्टूडेंट होंगे जो अभी इस वीडियो को देख रहे हैं जिनको मैथ्स में कुछ भी आता ही नहीं है, बिल्कुल जीरो है, सन्नाटा है। ठीक है, कुछ ऐसे भी होंगे जिनको कुछ कुछ समझ में आता होगा, कहते हैं कि सर जी कुछ कुछ समझ जाते हैं, मैथ्स में कुछ कुछ समझ जाते हैं और <clears throat> और कुछ ऐसे होंगे जो कहते हैं कि गुरुजी हम समझ तो लेते हैं, हम समझ तो लेते हैं, बट परेशानी ये है कि हम बाद में भूल जाते हैं। अगर इनमें से या इन्हीं कैटेगरी में से अगर आप भी हैं तो कमेंट करके जरूर बताइएगा, और बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। ये सारा चीजें जो है ना हम एक ही बार में तोड़ ताड़ के बताने वाले हैं कि कैसे आपको तैयारी करना है, ठीक है। तो इस कैटेगरी में अगर आप हैं तो टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। हाँ, बट एक प्रॉब्लम और है कि बच्चे जो है ना कुछ ऐसे भी होते हैं जो ठान लेते हैं कि मैथ्स सीखना नहीं है, मैथ्स बिल्कुल भी सीखना नहीं है। तो कुछ आपको हम बता दें कि आने वाले समय में जब आपके छोटे-छोटे नन्हे मुन्ने बालक होंगे तो वो जब स्कूल से आएंगे ना तो पूछेंगे कि पिताजी आज मैंने स्कूल में, या माताजी मैंने स्कूल में आज एलसीएम सीखा। तो बच्चे पूछेंगे कि माताजी आपको एलसीएम आता है, तो आप कहेंगे कि नहीं आता है, पिताजी कहेंगे कि नहीं आता है, ठीक है ना। तो उस समय क्या कहेंगे कि आपको एलसीएम भी नहीं आता है और आप मम्मी बन गए और आप पापा बन गए। तो उस समय आप खुद ही आप अपना चेहरा आईना में देखेंगे तो अच्छा नहीं लगेगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो ठान लिए हैं कि मैथ सीखना ही नहीं है बिल्कुल, तो ऐसे में काम नहीं चलेगा। आने वाले समय में आपको इसी तरह से बच्चों का सामना करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए गुरुजी क्या है आगे एक एक पॉइंट को समझ लीजिए। सबसे पहला तो ये बात है कि आपके पास जो है ना मात्र ये चार महीने हैं और चार महीने आपको पढ़ना है। तो आपके मन में सवाल आता होगा कि गुरुजी चार महीने हैं तो कैसे पढ़ाई करें, कैसे पढ़ाई करें जिससे 95% मार्क्स आ जाए, तो इसके लिए क्या करें, कैसे पढ़ाई करें, ठीक है। तो आपके मन में यह भी सवाल आता होगा कि गुरुजी चार महीने बच गए हैं तो पता नहीं अंदर में बेचैनी सा हो रहा है कि मेरा मैथ जो है वो बहुत कमजोर है, डर लग रहा है एग्जाम में क्या होगा नहीं होगा पता नहीं, गुरुजी जल्दी से बताइए कुछ ऐसा टिप्स और ट्रिक जिससे एग्जाम में बेहतर रिजल्ट आ जाए। तो बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है, आपके गुरुजी है ना, जब तक हम हैं तब तक आप लोगों को टेंशन लेने नहीं देंगे, ठीक है। और हम बताने वाले हैं आज कि सौ में सौ कैसे करना है। अरे सौ में सौ नहीं होगा लेकिन नाइन्टी प्लस करके आएंगे, सौ में नब्बे प्लस नंबर आएगा, ये हम गारंटी के साथ कहते हैं, ठीक है। चलिए तो <clears throat> सबसे पहले हम चर्चा करते हैं यहाँ पर कि देखिए आपका जो मैथ्स है इसमें टोटल जो है पंद्रह चैप्टर है। कितने चैप्टर हैं? टोटल पंद्रह चैप्टर हैं। आपको पता है, आपके पास अगर बुक नहीं होगा तो ले लीजिएगा, क्योंकि बुक लेना सबसे पहले जरूरी है। पंद्रह चैप्टर हैं और इस पंद्रह चैप्टर को आप पूरा पढ़ेंगे, ये पंद्रह में पंद्रह अगर पढ़ेंगे तब जाकर आपको ये हंड्रेड में हंड्रेड आएगा, ये तब जाकर आपको हंड्रेड में हंड्रेड आएगा। उससे पहले जो आप कहिएगा कि गुरुजी हम अगर पांच से छह चैप्टर पढ़ लेंगे तो काम चल जाएगा, पांच से छह चैप्टर पढ़ लेंगे तो सौ में सौ आ जाएगा, नहीं आएगा। पांच से छह चैप्टर पढ़ेंगे तो आप पास कर जाएंगे, पांच से छह चैप्टर पढ़ेंगे तो आप पास कर सकते हैं। पास कहने का मतलब आपका मार्क्स जो है चालीस से पचास नंबर आ जाएगा। अगर आप चालीस से पचास नंबर वाले हैं और आप चाहते हैं कि कम से कम चालीस से पचास नंबर भी आ जाए तो आप कमेंट करिएगा, हम बताएंगे कि पांच से छह चैप्टर ऐसे कौन-कौन हैं जो आपको पढ़ाई करना है, ठीक है। बाकी आज हम डिटेल में बात करेंगे कि हंड्रेड, हंड्रेड में हंड्रेड कैसे स्कोर करना है, ठीक ना।
उसके बाद देखिए, सबसे पहले तो आपने जो समय बर्बाद कर दिया उसको आप भूल जाइए, उसको भूल जाइए। चार महीने कंप्लीट आपको पढ़ाई करना है, जैसा आज हम आपको बताएंगे उसी तरह से रेगुलर पढ़ना है, क्योंकि हम समझ सकते हैं कि गणित का स्टूडेंट कैसे बेहतर बनता है गणित में, ठीक है ना, क्योंकि हम खुद उस नीचे शिखर से ऊपर शिखर तक आए हैं, नीचे से ऊपर शिखर तक कैसे आए हैं वो खुद हम जानते हैं, सारा चीज हमको पता है। तो सबसे पहले तो आपने जो समय बर्बाद कर दिया उसको भूल जाइए। अब आप अपने स्पीड को, आप अपने स्पीड को टू एक्स कर दीजिए, ठीक है, आप अपने स्पीड को बढ़ाइए, क्योंकि समय जो है आपके पास मात्र चार महीने हैं। कितने? मात्र चार महीने हैं, और चार महीने में स्पीड आपको दो गुना करना होगा, ठीक है, यानी कि थोड़ा फास्ट में पढ़ाई करना होगा। क्लियर? चलिए, तो जैसे स्पीड आप बढ़ा लेंगे उसके बाद आता है मैथ्स की बारी। मैथ्स आपको पढ़ना कैसे है, सबसे पहला आता है आपका बेसिक। देखिए बेसिक बच्चे नहीं समझ पाते हैं, सबसे पहले तो बेसिक जरूरी है। मैथ्स अगर पढ़ना है तो बेसिक जानना बहुत जरूरी। बेसिक नहीं आपको पता है मैथ्स जिंदगी में कभी नहीं सीख सकते हैं और ना ही कोई सिखा सकता है, ठीक है। बेसिक कहने का मतलब जैसे आपका जोड़ हो गया, जैसे आपका जोड़ हो गया, घटाव हो गया, गुना हो गया, भाग हो गया, एचसीएफ हो गया, एलसीएम हो गया, नहीं, उसके बाद आपका बोडमास रूल आता है, वर्गमूल आता है, घनमूल आता है, नहीं, तो ये सब क्या है आपका, आ, ये बेसिक है। अगर ये सारा चीज आपको पता है तो समझिए आप मैथ्स को आसानी से सीख सकते हैं, ये हम कह रहे हैं, ठीक है। तो आसानी से सीखने के लिए सबसे पहले आप अपने बेसिक को सही कीजिए, ठीक है। बेस जो भी है, जोड़ घटा भाग गुना भाग, एचसीएफ एलसीएम, वर्गमूल घनमूल, बच्चे जो है ना क्लास 10th के जो अभी हैं, ये रियल है कि बच्चे को जो है ना सही से ये गुना भाग नहीं आता है, एलसीएम नहीं आता है, वर्गमूल नहीं आता है, घनमूल नहीं आता है, तो पूरे बुक को आप कैसे बनाएंगे, सौ में सौ कभी अचीव नहीं होगा। सबसे पहला चीज है बेसिक, ठीक है। तो पहले इन सभी चीजों पर ध्यान दीजिए, ठीक है, क्योंकि मैथ्स में छोटी छोटी चीजें जो है कैलकुलेशन में बहुत काम आती है, ठीक है। और कैलकुलेशन करने के लिए जो है आपको ये जो छोटा छोटा नॉलेज है आपको रहना चाहिए। उसके बाद आता है दूसरा, दूसरा गुरुजी क्या आता है, दूसरा आता है आपका फॉर्मूला। बच्चे फॉर्मूला नहीं याद करते हैं मैथ्स में, हम बता दें चैप्टर वाइज अगर हो सके तो फॉर्मूला याद कर लें, क्योंकि चैप्टर वाइज फॉर्मूला रहेगा, मतलब फॉर्मूला है तो क्वेश्चन सॉल्व होगा, फॉर्मूला नहीं याद है तो क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। मैथ्स का यही तो नियम है, उसके अलावा कोई नियम नहीं है। समझ रहे हैं ना मेरी चीजों को जो हम बता रहे हैं, आप समझ रहे हैं उन बातों को। देखिए फॉर्मूला आपको लिखना है, फॉर्मूला जो है ना आप एक कॉपी ले लीजिए या चैप्टर वाइज आप बनाइए, ठीक है। आप चैप्टर वाइज अगर मान लीजिए बुक पढ़ रहे हैं, अगर आप चैप्टर वाइज, अगर आप चैप्टर वाइज बुक पढ़ रहे हैं तो फॉर्मूला आप साथ ही साथ लिखते जाएं। जिस तरह से हम लिखते थे, हम क्या करते थे कि हम चैप्टर वाइज जैसे पढ़ते थे, जैसे चैप्टर वाइज पहला हमारा है रियल नंबर वास्तविक संख्या है, तो उसमें जितना भी ये बनता था फॉर्मूला वो हम एक लिख लेते थे, अलग से सादा कॉपी लेते थे, उसमें लिख लेते थे जो ये आपका वास्तविक संख्या से इतना जो है फॉर्मूला बनता है, ठीक है। फॉर्मूला रहता है तो क्या होता है कि जब हम क्वेश्चन खुद से भी बनाते हैं तो उस समय फॉर्मूला जो रहेगा कॉपी में तो आप उसे देखकर क्वेश्चन को बनाएंगे। सबसे बड़ी चीज तो ये है। तो फॉर्मूला आपको लिख लेना, चैप्टर वाइज आप कहीं से भी पढ़ते हैं कोई फर्क नहीं पड़ता है, फॉर्मूला याद रखना ही है। एक कॉपी ले लीजिए, अगर नहीं लिए हैं तो एक कॉपी बना लीजिए और कॉपी में आपको पूरा एकदम चैप्टर वाइज आपको फॉर्मूला नोट कर लेना है। क्लियर है? क्योंकि फॉर्मूला रहेगा तभी आपसे मैथ्स बनेगा।
जो जेन्युइन तरीका है वही बता रहे हैं, कोई फालतू का टिप्स हम नहीं दे रहे हैं, ठीक है। मेरे पास उतना टाइम भी नहीं है कि हम आपको फालतू का कुछ बताएं। जो जरूरी है आपके लिए, आपका मैथ्स कमजोर है, बेहतर करना है, तो इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है, कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या है, दूसरा हमारा आता है, दूसरा हमारा आता है प्रैक्टिस। बच्चे जाते हैं, बच्चे स्कूल जाते हैं, कोचिंग जाते हैं, हम देखते हैं, ठीक है। जिस समय हम आते थे, जा, जाते थे पढ़ने के लिए, उस समय की हम बात बोल रहे हैं, सभी जाते थे पढ़ने के लिए, बच्चे स्कूल जाते थे, कोचिंग भी जाते थे, हम भी जाते थे, ठीक है। लेकिन होता क्या था, प्रैक्टिस नहीं करते थे, घर पर आते थे किताब फेंक देते थे, स्कूल में जो भी पढ़ाया गया, स्कूल में जो भी पढ़ाया गया, कोचिंग में जो भी पढ़ाया जाता था, आते थे किताब फेंक देते थे, फिर हो गया। और बाद में पता चला कि नहीं, ऐसे में काम नहीं चलेगा, कुछ भी समझ में नहीं आता था, इधर से आता था, इधर से निकल जाता था। इसलिए आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है। प्रैक्टिस करने का मतलब कोचिंग स्कूल में जो भी पढ़ते हैं, जो भी चैप्टर, जो भी लेक्चर सर बताते हैं, आप क्या करें, घर पर आइए और उसे बार बार बनाइए, ठीक है। क्योंकि जो भी पढ़ाया जाता है उसे अगर बार बार नहीं बनाएंगे तो फिर वो चीज आपके दिमाग से निकल जाएगा। ये चीज हम खुद से रियलाइज किए हैं, ठीक है। हम तो क्या करते थे कि जिस समय पढ़ाई होता था कोचिंग और कोचिंग में ज्यादातर कोचिंग जाते थे, तो कोचिंग से आते थे और जस्ट खाना पीना भी नहीं खाते थे, तुरंत बैठ जाते थे। क्यों बैठ जाते थे कि हम ये सोचते थे कि सर जो बताए हैं, जो चीज बोल रहे थे, वो अगर कुछ देर के बाद पढ़ेंगे तो भूल जाएंगे, इसलिए अभी तुरंत कर लेते हैं तो फिर वो चीज याद रहेगा। तो ऐसे आपको पढ़ाई करना है, इस तरह से मैथ्स स्ट्रांग होता है, ये हम गारंटी देते हैं। इस तरह से मैथ्स आपका स्ट्रांग हो जाएगा। जिस समय आप पढ़ के आते हैं स्कूल या कोचिंग, कोचिंग से, उसी समय आए और जस्ट कोशिश करें कि हम क्वेश्चन को बना लें, उस कॉन्सेप्ट को समझ लें, ठीक है। तो बार बार आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करना है, जितना हो सके उतना प्रैक्टिस करना है। बच्चे प्रैक्टिस नहीं करते हैं, मैथ्स स्ट्रांग नहीं होता है। अगला क्या है, अगला है सेल्फ स्टडी। अगला आपका क्या है, सेल्फ स्टडी। बच्चे क्या करते हैं, स्कूल कोचिंग सभी जाते हैं, सेल्फ स्टडी नहीं करते हैं। सेल्फ स्टडी करने का मतलब आपका जो एच डब्ल्यू दिया गया है होमवर्क उतना बना लेते हैं, उसके अलावा वो क्या करते हैं, पढ़ाई नहीं करते हैं। ऐसे में काम नहीं चलेगा, ठीक है। खुद से भी आपको समय देना होगा, कम से कम 3 से 4 घंटा। अगर मान लीजिए 3 से 4 घंटा समय नहीं दे पाते हैं तो 2 से 3 घंटा मैथ्स लेगा ही। 2 से 3 घंटा जो है ना मैथ्स पर देना ही होगा, तभी आप 100 में 100 करेंगे, 100 बाय 100 कर सकते हैं, नहीं तो नहीं होगा। क्योंकि सेल्फ स्टडी जो है ना, आप चीजों को खोजते हैं। मान लीजिए एच डब्ल्यू में जो भी दिया गया था आपने बना लिया, उसके बाद आपने क्या किया कि पिछले जो चैप्टर जो पढ़ चुके हैं, पिछला जो चैप्टर है वो भी आप पढ़ लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से होता है सेल्फ स्टडी। खुद से पढ़िएगा, खुद से दिमाग लगाइएगा, इसके लिए समय देना होगा कम से कम 2 से 3 घंटा। मैथ्स स्ट्रांग होगा, ये हम गारंटी लेते हैं, ठीक है। तो दूसरा क्या है, सेल्फ स्टडी। खुद से चीजों को पढ़िए और खुद से समझिए, बहुत अच्छा से समझ जाएंगे। उसके बाद देखिए आपका अगला आता है, देखिए अभी तो आप फाइनल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, बोर्ड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो चौथा देखिए क्या है, चौथा आपका आता है क्वेश्चन बैंक। गुरुजी क्वेश्चन बैंक क्या आता है, तो क्वेश्चन बैंक आपको पढ़ना ही है। अगर आपके पास क्वेश्चन बैंक नहीं है तो मार्केट से खरीद लीजिए, ठीक है ना। क्योंकि क्वेश्चन बैंक से आपको क्या क्या पढ़ना है, देखिए क्वेश्चन बैंक जो है ना आपको पढ़ना है कहां से कहां तक, 2011 से लेकर 2024 तक का जितना भी क्वेश्चन है, ठीक है, जितना भी क्वेश्चन है आपको बना लेना है, ठीक है। पेपर में इससे बाहर नहीं लड़ेगा। और 2011 से लेकर 2024 तक का हम सॉल्व करा रहे हैं। कल संडे है, संडे को, संडे को आप लोग जरूर आइएगा, 2019 का पूरा क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे, ठीक है। वहां पर सारा चीज हम समझाते हैं, ऑब्जेक्टिव कैसे कॉन्सेप्ट से बनाया जाता है। उसके बाद देखिए आपका अगला आता है, अगला आता है ऑब्जेक्टिव। देखिए ऑब्जेक्टिव भी आपको क्या करना होगा, प्रैक्टिस करना होगा, ठीक है।
आप ऑब्जेक्टिव जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना बेहतर बनेगा, उतना उन चीजों को आप समझ पाएंगे। ज्यादा प्रैक्टिस नहीं करेंगे ज्यादा समझ में नहीं आएगा, ठीक है। ऑब्जेक्टिव को बार बार बनाइए, बार बार बनाइएगा तो क्या होगा, फॉर्मूला भी याद होगा, कॉन्सेप्ट भी समझ में आएगा। उसके बाद देखिए लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आपको बनाना ही है। इसमें भी आपको क्या करना होगा, प्रैक्टिस करना होगा, क्योंकि प्रैक्टिस नहीं करेंगे नहीं बनेगा। कैलकुलेशन मान लीजिए आपका सही है, प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, खुद से सेल्फ स्टडी नहीं कर रहे हैं, समझ में नहीं आएगा। लघु उत्तरीय दीर्घ उत्तरीय ऑब्जेक्टिव आपको क्वेश्चन बैंक से पूरा खत्म करना है 2011 से लेकर 2024 तक का, 2011 से लेकर 2024 तक का। उसके बाद अगर आपके पास, अगर आपके पास बुक है एनसीईआरटी का तो एनसीईआरटी बुक पढ़ें, ठीक है, उससे क्वेश्चन आंसर करें, इससे बाहर क्वेश्चन जो है आपके Board Exam में नहीं आएगा। और एनसीईआरटी बुक पढ़ेंगे तो कॉन्सेप्ट यहां से आपका पूरा कवर हो जाएगा, आपका जो कॉन्सेप्ट है वो आपका पूरा कवर हो जाएगा, ठीक है। तो बाकी यही तरीका है मैथ्स में 100 में 100 करने का। इसके अलावा आपके पास कोई तरीका नहीं है। कोई जो बोलता है ये करो वो करो, सब झूठ है, सब झूठ है, ये हम गारंटी देते हैं। अगर आपको मैथ्स में 100 में 100 करना है तो जितना भी हम बताएं, ये 4 टिप्स बताए हैं, तो ये 4 तरीका आप लोग रेगुलर आज से ही, अभी से ही शुरू कर दें, देखिएगा एग्जाम तक आपका मैथ्स काफी स्ट्रांग हो जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो को अपने उन दोस्तों के पास जरूर शेयर कर दीजिए जो गणित में कमजोर हैं, और जो स्टूडेंट नए हैं, चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि इसी तरह का जो भी वीडियो है आपके पास पहुंचता रहे, ठीक है ना। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।